जय श्री श्याम, जय श्री श्याम, राधे राधे। आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है फिर से Astro Hemant पर। आज हम जिस चीज के लिए जुड़े हैं वो है Salt Remedies. सॉल्ट किस तरीके से, नमक घर में जिस तरीके से खाना खाने वाला जो खाने के अंदर नमक का जो इम्पैक्ट होता है, अगर खाना फीका हो या खाना में नमक तेज हो तो हमारी लाइफ में क्या इम्पैक्ट आता है खाना खाते वक्त। उसी तरीके से जिस तरीके से पुराने जमाने में दादी नानी हमारे अगर किसी को नजर लग जाती थी तो वो नमक से उतारा कर देती थी और नजर हट जाती थी। ये तो कुछ चीजें हैं जो मैंने अभी आपसे दो चीजें बोली हैं। एक एप्सम सॉल्ट आता है, उस सॉल्ट में बहुत सारा मैग्नीशियम होता है, अगर आप उसको यूज करते हैं तो आपका स्लीप बहुत सा, साउंड स्लीप आती है। बहुत सारी Remedies हैं जो सॉल्ट से रिलेटेड है। इसकी एक पांच दिन की क्लास भी आने वाली है जो मैं मिडिल ऑफ द वेबिनार आपको शेयर करूंगी, और वो बहुत ही नॉमिनल प्राइस पर हम इस बार लाने वाले हैं कि आप ज्यादा से ज्यादा सरिता प्रभाकर मैम के साथ जुड़े। तो मैं मोस्ट वेलकम करती हूँ Sarita Prabhakar ma'am. Welcome to the ma'am.
Thank you ma'am.
Radhe Radhe ma'am.
Radhe Radhe.
एक बार मैडम सबसे जय श्री श्याम कर लेते हैं, फिर सॉल्ट से किस तरीके से मैजिक कर सकते हैं, कौन-कौन सी रेमेडी कर सकते हैं, उसके बारे में कुछ बात करेंगे, फिर क्वेश्चन आंसर लेंगे।
जी जरूर, बिल्कुल।
जय श्री श्याम, राधे राधे।
जय श्री श्याम, राधे राधे टू एवरीवन।
जय श्री राधे राधे, जय श्री कृष्ण।
राधे राधे जी, राधे राधे।
प्लीज अनम्यूट करें मैम।
जी मैम।
ठीक है, पहले मैडम आपका एक छोटा सा इंट्रोडक्शन हो जाए फिर शुरू करते हैं ना। हम्म।
जी श्योर। मैं सरिता प्रभाकर, एक reiki grand master, tarot card reader, numerologist और इसके साथ साथ और बहुत सारी मोडालिटीज में अ, काम करती हूँ मैं, और जिसके कि अमेजिंग रिजल्ट्स मिलते हैं। और अ, जो भी लोग अ, मुझसे कोर्स करते हैं या जो लोग अ, सीखते हैं उनको भी बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। जब वो अपना फीडबैक शेयर करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है कि अ, हम लोग एक साथ जुड़ के किस तरह से अपनी और अपने साथ साथ औरों की भी हेल्प कर सकते हैं। अ, जैसा कि अभी मैम ने बताया, आज की क्लास हमारी जो है वो है सॉल्ट के ऊपर, ठीक है। और सॉल्ट जो कि सबको पता है कि हमारी लाइफ में सॉल्ट का क्या क्या इम्पोर्टेंस है, जो कि अभी हम ज्यादातर लोग जो हैं वो स्वाद के बारे में जानते हैं कि अगर खाने में सॉल्ट नहीं है तो वो खाना हमें पसंद नहीं आता, हम उसे कहते हैं ये मरीजों वाला खाना लग रहा है। और आज बहुत से लोगों ने फास्ट रखा होगा, जैसे कि आज सावन शुरू हुआ है, तो जिन लोगों ने अभी तक नमक नहीं खाया है वो इसकी वैल्यू और भी ज्यादा अच्छे से समझ पा रहे होंगे कि अगर हम एक दिन बिना नमक के रहते हैं तो आ, हमें कैसी फीलिंग आती है, हम कितना खुद को लो फील करते हैं, ठीक है। और ऐसे ही ये सॉल्ट जो है ये सिर्फ हमारी लाइफ में एक स्वाद को ही नहीं बढ़ाता, ये हमारी लाइफ में हमारी ब्लॉकेजेस को दूर करता है। आप में से आ, कु, आ, कुछ लोग हैं जो जानते हैं इसके बारे में कि हम इसको कैसे यूज कर सकते हैं। अगर कोई है तो वो अनम्यूट करके बता सकते हैं या हैंड रेज कर सकते हैं, जो थोड़ा बहुत भी इसके बारे में जानते होंगे कि हम सॉल्ट को और कैसे यूज कर सकते हैं खाने के अलावा। आ, जी किरण जी,
राधे राधे मैम।
राधे राधे जी, बताएँ।
ये नेगेटिविटी दूर करने के लिए भी काम आता है, नजर उतारने के लिए भी काम आता है। और बच्चों के लिए तो स्पेशली नजर बहुत जल्दी लगती है बच्चों को, तो बच्चों के लिए तो।
वेरी ट्रू, बिल्कुल सही कहा आपने कि ये नेगेटिविटी को दूर करने के काम आता है। और अ, अगर मैं इसका पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूँ सॉल्ट रेमेडी का, तो अ, मेरी डॉटर जब वो ट्वेंटी वन डेज की थी वो बीमार हो गई और उसको हॉस्पिटल एडमिट किया गया और वो बिल्कुल जैसे उसका फीवर जो था वो हंड्रेड थ्री क्रॉस कर रहा था, हंड्रेड फोर हंड्रेड फाइव तक जा रहा था। डॉक्टर्स ने हमारे को अ, मतलब बहुत ज्यादा सिचुएशन ऐसी हो गई थी, और क्योंकि वो सिर्फ ट्वेंटी वन डेज की थी उन दिनों वो ब्रेन फीवर भी चल रहा था, तो बहुत सारी चीजें दिमाग में आ रही थी, वो तो नहीं है, ये तो नहीं है ना। लेकिन एक तो होती है हमारी आस्था, जब हम ईश्वर के हाथ में सब कुछ छोड़ देते हैं कि अब तुम्हें ही संभालना है, तुम ही करोगे, है ना। और अगर दिया है तो अब उसको संभालने की जिम्मेदारी भी तुम्हारी है। ये चीज तो थी ही थी, लेकिन इसके साथ साथ डॉक्टर के एफर्ट्स थे। जो चीज सबसे ज्यादा, मतलब डॉक्टर्स ने मुझे टाइम दिया था कि मतलब अभी ये अंडर ऑब्जर्वेशन है, अभी बहुत सीरियस कंडीशन है। मुझे किसी ने सजेस्ट किया था कि आप एक काम करो, नमक लेके उसके चारों तरफ से एंटी क्लॉकवाइज करके फ्लश कर दो उसको, अगर वो आपको नर्सरी में जाने देते हैं तो, क्योंकि मैं बाहर रहती थी, वो नर्सरी में थी। और मैंने थ्री डेज ये किया, उसके अंदर ऐसे एकदम से चेंजेस आने शुरू हुए, जो कि डॉक्टर्स ने भी बोला कि आ, हम लोग ज्यादा घबरा गए थे, लेकिन हाँ अब वो खतरे से बाहर है। और वो मेरे लिए मतलब बहुत अच्छा एक वो था। तो तब मुझे पता चला कि हाँ देखो, हम लोग नजर, बहुत सारे लोग हैं जो इन चीजों को नहीं मानते कि नजर लगना या इस तरह की ये जो होम Remedies होती हैं कि इनसे भी इतने इफेक्ट होते हैं। लेकिन जब इसके बारे में मालूम हुआ कि ये चीजें हैं, तो धीरे धीरे मैं इस मोडालिटी में आई कि क्यों ना ऐसा कुछ सीखा जाए जिससे हम खुद से, मतलब ईश्वर तो हमारे साथ है ही, ठीक है, और जो हमारी किस्मत में है वो हमें मिलेगा। लेकिन कई बार ये भी होता है कि हम किस्मत में अगर हमारी जो लिखा है, अगर वो मान लो ज्यादा वर्स्ट है, लेकिन हम Remedies के थ्रू उसके इम्पैक्ट कम कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे धीरे धीरे करते करते Salt Remedies तक भी मैं पहुँची और ये हमारी लाइफ में मैजिकल चेंजेस लेकर आता है। बहुत बारी ऐसा होता है कि आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि आप लोग घर से बाहर जाते हैं और बहुत खुशी खुशी तैयार होके गए, वहाँ पे भी आपने बहुत एंजॉय किया, लेकिन जब तक आप घर आते हैं और घर आने के बाद फिर किसी ना किसी बात पे इरिटेशन होनी शुरू हो जाती है, या आप लोग के बीच में लड़ाई होने लग जाती है, या आप बच्चों के ऊपर चिल्ला चिल्ली करना शुरू कर देते हो, है ना। तो ये सारी क्या चीजें हैं, मतलब ऐसा क्यों कि आप कुछ देर पहले ही एक बहुत अच्छे माहौल में थे और जब आप वहाँ से आए और उसके बाद अचानक आप लोगों के बीच में लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया, या मतलब खुद को लो फील करने लग गए। ये सारा जो है ये बहुत चांसेस होते हैं कि इट मीन्स कुछ नजर लगी है या कुछ ना कुछ नेगेटिविटी जो है वो आपके साथ आ गई है। तो इसको हम कैसे रिमूव कर सकते हैं? देखो, अगर हमारे पास knowledge होगी, अगर हम खुद से इन चीजों को यूज कर सकते हैं, तो हमें ना डरने की जरूरत होती है, ना ही हमें किसी और को ढूँढने की जरूरत होती है कि हम किससे हेल्प लें, है ना। पहले क्या होता था कि हमारे साथ हमारे इन लॉज, हमारे बड़े हमारे साथ होते थे, लेकिन आजकल बहुत सारी फैमिलीज ऐसी हैं जो कि काम के सिलसिले में या किसी भी रीजन से अलग-अलग रह रहे होते हैं। जो यंग जनरेशन है वो अलग रह रही है, उनको इन चीजों का मालूम ही नहीं होता है। जिनके साथ उनके बड़े हैं वो तो फिर भी चलो कह देते हैं लाओ मैं नजर उतार देती हूँ, कोई मिर्ची से उतारता है, कोई वो बत्ती बना के, है ना, रुई की, उससे निकालता है। लेकिन आज हम बात करेंगे सॉल्ट, सॉल्ट से कैसे हम बहुत इजी वे में चीजों को अप, मतलब नेगेटिव चीजों को अपनी, अपने से निकाल सकते हैं।
अब सॉल्ट हमारे लिए कैसे काम करता है? आप सबको मालूम होगा कि हमारी बॉडी के चार, मतलब हमारा एक ऑरा होता है, हर चीज का ऑरा होता है, living thing, non living thing, हर चीज का ऑरा है। ऐसे ही हमारा ऑरा <clears throat> अगर वो स्ट्रांग है, मतलब अब हमें कैसे मालूम कि हमारा ऑरा स्ट्रांग है? जैसे मान लीजिए कि कई बार क्या होता है कि आप कहीं से निकले, ठीक है, और आपका कोई जानने वाला वहां पे कहीं है, लेकिन उसने आपको देखा नहीं, उसको फील हुआ कि शायद वो इधर तो, मतलब जैसे मुझे फील हुआ कि मैंने तुम्हें कल देखा और पता चलता है कि हाँ मैं कल उस तरफ आई थी। इट मीन्स हमारा ऑरा बहुत ही अच्छा, बहुत ही बड़ा, बहुत ही स्ट्रांग है, ठीक है। ये जो लोग रेकी में होंगे वो ऑब्वियसली इसके बारे में जानते होंगे कि ऑरा की इम्पोर्टेंस, ऑरा क्या है, वो हमारे लिए उसको स्ट्रांग करना कितना जरूरी है, है ना। तो अगर हमारा ऑरा वीक होता है, हम बहुत जल्दी इन्फेक्टेड हो जाते हैं छोटी छोटी चीजों से। मान लीजिए अगर हमारे पास कोई आया, कोई हमारे घर में आया, ठीक है, और मेरी फ्रेंड ही क्यों ना आई वो, जब वो घर का एनवायरनमेंट देखती है, मुझसे बात करेगी, या तो अपने घर की कुछ मेरे को बता रही है जिसके अंदर की कुछ सैडनेस है, ठीक है, या वो मेरे घर में मेरे लाइक अगर मेरी मदर इन लॉ के बारे में कुछ कह रही है कि अच्छा वो इस तरह से करते हैं, या तुम्हारे बच्चे, अच्छा तुम्हारे बच्चे तुम्हारे आगे बोलते हैं, मेरे बच्चे तो बिल्कुल नहीं बोलते, तो वो तो अपनी सारी चीज बता के चली जाएगी, लेकिन उसका असर मुझ पे क्या आएगा, मैं कंपैरिजन शुरू कर दूंगी, मेरा ध्यान क्या जाएगा, उसके बच्चे उसका सारा कहना मानते हैं और मेरे क्यों नहीं मानते। चाहे मेरे बच्चे अगर एक चीज नहीं मान रहे, दस चीजें मान रहे होंगे, लेकिन मेरे दिमाग में क्या आएगा, मैंने वो नेगेटिव साइड ली, ठीक है ना। इसका क्या मतलब होता है कि हमारा ऑरा जो है वो बहुत वीक है, हम बहुत जल्दी किसी की बातों से, किसी के कुछ करने से इफेक्टेड हो जाते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, हमें अपने ऑरा को क्लीन करना चाहिए। अब हम क्लीन कैसे करेंगे? जो लोग रेकी में वो जानते हैं कि सिंबल्स होते हैं, हम रेकी सिंबल्स डालते हैं जिसकी वजह से हम अपने ऑरा को बहुत ज्यादा प्रोटेक्टेड फील करते हैं, ठीक है। तो लेकिन इसमें क्या है, हम सॉल्ट के साथ करेंगे। वो कैसे करेंगे, अब मैं आपको एक सॉल्ट बनाना कैसे हम उसको बनाएंगे वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, ठीक है।
सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम
सब लोग अपना ये कॉपी पेन ले लें और एक सॉल्ट बनाना मैम सिखा रही हैं।
जी
मैडम कौन सा सॉल्ट सिखा रहे हो आज?
ये हम बनाएँगे जैसे जिन लोगों को बहुत जल्दी नजर लग जाती है, जो बहुत डिप्रेसिव होते हैं, ठीक है, नींद नहीं आती ठीक से, सॉरी
नेगेटिव रिमूवल के लिए जो होता, नेगेटिव रिमूवल के लिए
जी, नेगेटिव, नेगेटिव रिमूवल के लिए, अपनी प्रोटेक्शन के लिए, ठीक है जी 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 जी।
प्रोटेक्शन सॉल्ट है बेसिकली। ओके.
इसमें हम क्या करेंगे, हम लेंगे सिक्स टू सेवन ड्रॉप्स हम लेंगे बेसिल ऑयल की। ये सारी चीजें जो मैं बताऊँगी ये बहुत इजीली अवेलेबल है मार्केट में, ठीक है। सबसे पहले हम लेंगे बेसिल ऑयल, ठीक है, छह सात ड्रॉप्स लेंगे उसकी। फिर हम लेंगे रोज ऑयल, उसकी भी सेम सिक्स टू सेवन ड्रॉप्स लेंगे हम। फिर हम लेंगे थोड़ा सा मतलब तीन चार ड्रॉप्स कोई भी जो हमारा एडिबल ऑयल कलर होता है ना, आप येलो कलर ले लें, बहुत अच्छा है, ठीक है। और इसके साथ साथ हम लेंगे क्लेरी सेज ऑयल, ठीक है। और हाफ कप जो है हम लेंगे रॉक सॉल्ट या सी सॉल्ट, आप इसमें सी सॉल्ट ले लीजिए, हाफ सॉल्ट सी सॉल्ट, और हाफ कप जो है वो हम लेंगे एप्सम सॉल्ट, ठीक है। अब इसको हम बनाएँगे कैसे? सबसे पहले हम एक एयर टाइट जार लेंगे, ठीक है, कोई भी कांच का जार लेंगे हम जो कि एयर टाइट होगा, जिस सो दैट कि मॉइस्चर ना उसमें आ जाए, ठीक है, इसलिए हम एक एयर टाइट जार लेंगे। उसमें हम दोनों सॉल्ट जो है हमारे, पहले हम वो डालेंगे। फिर ये जो हमने ऑयल लिया है, इसकी जो हमने छह छह ड्रॉप्स हमने लिए हैं वो हम इसके ड्रॉप्स उसमें डालेंगे। इसके साथ ही हम डालेंगे तीन चार ड्रॉप्स एडिबल हमारा जो कलर है, ठीक है। वो इसलिए क्योंकि कई बार क्या होता है कि हमारे को जैसे कलर की भी आप जानते होंगे कि हम कलर को देख के कितनी जल्दी अट्रैक्ट होते हैं, है ना, मतलब कलर से हमारे को एक बहुत अच्छी बहुत पॉजिटिव फीलिंग आती है।
Madam slow स्लो स्लो स्पीड में एक बार वापस से बता देना है ना।
जी जी जी, एक बार फिर से बताती हूँ। सिक्स टू सेवन ड्रॉप्स हमारे होंगे रो, रोज ऑयल के, सिक्स टू सेवन ड्रॉप होंगे हमारे बेसिल ऑयल के, सिक्स टू सेवन ड्रॉप्स ही लेंगे हम क्लेरिसेज ऑयल। ये आपको आराम से मिल जाएगा पूजा वाली शॉप्स पे या जहाँ पे भी आपके ये ऑयल्स मिलते हैं, या अ, जो बड़े स्टोर्स हैं, या आजकल वैसे हर कोई रखता है अ, ये ना। और इसके साथ साथ हम लेंगे हमारा कलर, खाने वाला कलर, ठीक है, थ्री टू फोर ड्रॉप्स ये, और साथ में हाफ कप हमारा होगा सी सॉल्ट, और हाफ कप होगा हमारा एप्सम सॉल्ट। एप्सम सॉल्ट के फायदे अभी मैम ने भी जैसा बताया कि बहुत यूजफुल होता है, उसमें बहुत सारी क्वालिटीज होती हैं, ठीक है। अब हमने एक एयर टाइट जार लिया, उसमें ये हमने दोनों सॉल्ट डाल के ये हमने ऑयल डाले और उसके बाद उसको हमने अच्छे से शेक किया, या फिर उसको हम अगर मान लीजिए उसको शेक करने में आपको लग रहा है कि वो सारा नहीं मिल रहा है आपस में, तो हम प्लास्टिक स्पून लेंगे या फिर वुडन स्पून लेंगे, स्टील का चम्मच हम नहीं लेंगे, ठीक है। उससे हम उसको अच्छे से एक बारी मिला लेंगे। मिलाने के बाद फिर उसे आप एयर टाइट जार में ही बंद करके रखेंगे। अब इसे हम यूज कैसे करेंगे? आप इसको थोड़ा सा अपने हाथ पे लीजिए, ठीक है, जैसे एक चम्मच आपने लिया, अपने हाथ पे रखिए, उसमें थोड़ा सा रोज वाटर मिला दीजिए, अदरवाइज नॉर्मल वाटर भी अगर मिलाएँगे वो भी वर्क करेगा, ठीक है। थोड़ा सा वो करिए, उसके बाद उसको अच्छे से रब करके, मतलब इतना नहीं कर लेना कि वो हाथ में ही पिघल जाए, उसको अच्छे से रब करके अपनी पूरी बॉडी पे आप इसको एक बारी स्क्रब कर लीजिए, जैसे हम स्क्रबर यूज करते हैं ना, उस तरह से इसको आपने यूज करना है। बेटर है इसको अगर आप अ, जैसे रात में अगर करें, ठीक है, आपने रात में किया और सोने से पहले, उसके बाद आप आपने जैसे आपने अगर नहाया है, नहा लिया, सोप लगाया, लेकिन जब आपने इसको यूज किया उसके बाद आपने सोप नहीं लगाना है, ठीक है। आप इसको लगा के सो जाइए और सुबह एक बारी इसको पानी से साफ कर लीजिए। जितनी भी नेगेटिविटी अगर आपको फील हो रही होगी या नहीं फील हो रही होगी, लेकिन अगर है, वो एकदम से खत्म हो जाएगी। ये बहुत, ये मैजिकल सॉल्ट है। और अगर आप देखेंगे, जब हम अ, अगर आप अमेज़न पे या अगर आप गूगल करेंगे, ये सॉल्ट मार्केट में इतने महँगे मिलते हैं कि अलग-अलग चीजों के लिए। सबको क्लियर है ये जो अभी मैंने बताया? रिपीट करने की जरूरत है या मैं कंटिन्यू करूं? आप मुझे मैसेज कर सकते हैं।
मैडम एक बार लास्ट टाइम और रिपीट कर दीजिए, मेरे पास कम से कम दस मैसेज हैं। एप्सम सॉल्ट जो होता है वो एक तरीके से सॉल्ट ही होता है, उसमें पर भरपूर मात्रा में मैग्नीशियम होता है।
ओके
ठीक है, तो आपको वो है ना किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा।
जी,
अ, वैसे अमेज़न पे तो सब चीजें मिलती है, पर मेडिकल स्टोर पर इजीली एप्सम सॉल्ट के है ना दस दस बीस बीस रुपए के पाउचेस मिल जाते हैं, वो आप ले सकते हैं।
एप्स जी, बिल्कुल। और जैसे इसके अंदर एक ये मैं पहले रिपीट कर देती हूँ। हम लेंगे पहले six to seven drops rose oil, six to seven drops basil oil, six to seven drops clary sage oil, ठीक है। और हम लेंगे तीन चार ड्रॉप्स लेंगे हम खाने वाला कलर, येलो कलर ले लीजिए वो अच्छा है, अदरवाइज कोई और सूदिंग कलर आप ले सकते हैं। इस और आप लेंगे हाफ कप सी सॉल्ट और हाफ कप एप्सम सॉल्ट, ठीक है। इसको आप एयर टाइट जार में पहले सॉल्ट डालेंगे, फिर सारे ऑयल्स डालेंगे, फिर उसके बाद लास्ट में हम डालेंगे कलर, ठीक है। कलर डालने के बाद उसे हम अच्छे से किसी लकड़ी के चम्मच से या प्लास्टिक के चम्मच से उसे हम मिक्स करेंगे और मिक्स करते ही उसे हम बंद कर देंगे किसी एयर टाइट जार में, ठीक है। इसको आप कांच के जार में बनाएंगे क्योंकि उसमें मॉइस्चर जल्दी नहीं आता अगर वो एयर टाइट है तो, ठीक है। और वैसे भी मैं कांच का जार इसलिए बोल रही हूँ, अगर हो सकता है आप में से बहुत से लोग जानते हो कि हम कभी भी जो हमारा सॉल्ट है उसको हम प्लास्टिक के डिब्बे में नहीं रखते। जो लोग नहीं जानते हैं वो भी इस चीज को नोट कर लीजिए कि अगर आपका सॉल्ट जो है आपने प्लास्टिक के डिब्बे में रखा है तो उसे आप किसी कांच के बॉल जार में या जो सेरामिक का आता है उसमें आप रख सकते हैं। लेकिन सेरामिक वाले में ये होता है कि अगर तो उस पे एयर टाइट है वो तब तो ठीक है, अदरवाइज अगर वो जैसे वो अचार वाले भी आते हैं ना कई उसमें भी रखते हैं, लेकिन उसमें वो बहुत जल्दी उसमें मॉइस्चर आ जाता है। इसलिए हमें प्रेफर करना चाहिए कोई भी एयर टाइट ग्लास जार, ठीक है। उसमें आप इसको बना के जब आप ये डाल लेंगे सारी चीजें अच्छे से मिक्स करके इसको आप बंद कर लेंगे। आ, जी हाँ, इसको आप अपनी जैसे आप अपने हाथ पे लेंगे, रात को सोने से पहले आप इसका यूज करेंगे तो बहुत अच्छा है क्योंकि वो ओवरनाइट आपके ऊपर रहेगा। इसके बाद जब भी आप ये सॉल्ट यूज करते हैं उसके बाद आपने अपनी बॉडी पे कोई भी जैसे कोई सोप या कोई शैम्पू कुछ यूज नहीं करना है। और वैसे भी अगर आप सोने जा रहे हैं तो उसके बाद ऐसा वो नहीं है कि अब मतलब ये लगा के कुछ मतलब आप बाहर निकल रहे हैं या कुछ इस तरह से ना, तो आप इसको सोने से पहले अगर आपको आपने जैसे नहाया, सोप लगाना है, सब पहले कर लीजिए, उसके बाद इसको लगाइए।
देखिए उसके लिए ये भी हो सकता है, जैसे किसी का क्वेश्चन है कि अगर हम इसे रब करके नहीं लगाना चाहते, देखिए उसमें फिर हम ये करते हैं कि इसको हम किसी कांच के बाउल में अपने रूम में जहां पे भी, मतलब अगर आपका ऑफिस है या आपका रूम है जहां पे आप अपना ज्यादा टाइम बिताते हैं, ठीक है, वहां पे इसे आप कांच के बाउल में रख सकते हैं। कांच के बाउल में इसको रखने के बाद आप देखेंगे अगर नेगेटिव इम्पैक्ट है कुछ भी, ठीक है, तो इसमें बहुत जल्दी मॉइस्चर आ जाएगा। या फिर अ, अ, आप देखेंगे इसमें एक अजीब सी स्मेल आएगी, ठीक है। अभी हमने जो इसके अंदर ऑयल्स डाले हैं अभी उनकी खुशबू होगी, ठीक है, लेकिन जब आप इसको इस तरह से बना के, हमने अगर अपनी बॉडी पे किया है तो उसके इफेक्ट्स बहुत जल्दी आते हैं, ठीक है, इसीलिए बोला कि इसको अगर आप रब करते हैं, लेकिन आ, कुछ लोगों को ये लगता होगा कि सॉल्ट को रब करने से कहीं आ, कुछ नुकसान तो नहीं होता हमारी स्किन पे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। इनफैक्ट अगर आपकी स्किन ग्लो नहीं कर रही है तो वो ग्लो करने लग जाएगी, ठीक है। तो आप इसे एक बाउल में डाल के अपने जहां पे आप ज्यादा टाइम बिताते हैं, घर, ऑफिस या जहां पे भी, वहां आप इसको एक बाउल में रख दीजिए। और जब आप देखेंगे कि उसमें मॉइस्चर आ गया है या उसकी उसमें उसका कलर चेंज हो गया है, ये अगर कुछ इम्पैक्ट नहीं है तो ये आपके कुछ दिन बिल्कुल ठीक वैसा ही रहेगा, लेकिन अगर कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट है तो बहुत जल्दी इसमें आपको लगेगा कि ये थोड़ा गीला हो गया या बहुत ज्यादा ड्राई हो गया है ना, और इसमें यहाँ अजीब सी खुशबू आनी शुरू हो जाएगी, अजीब सा कुछ स्मेल करेगा, तब आप इसे लेके फ्लश कर देंगे, ठीक है। जी हाँ, बाउल में रखने के बाद अगर तो देखिए एक दो दिन, मतलब आप इसको दो से तीन दिन रख सकते हैं, ठीक है। अगर उसमें कोई स्मेल नहीं चेंज हुई, उसमें मॉइस्चर नहीं आया, तो आप इसे चार से पांच दिन भी रख सकते हैं एक बाउल में। लेकिन आप उस समय अगर एक किसी, आप किसी बाउल में ले रहे हैं, मान लीजिए आप, आप छोटा वाला बाउल है आपका, तो उसमें आप दो तीन चम्मच डालेंगे फिर, ठीक है, दो तीन टेबल स्पून अगर आप डाल देंगे तो वो जो है उससे आपको, क्योंकि वो आप रख रहे हैं वो डायरेक्ट आपके साथ नहीं कांटेक्ट में है। एक सेकेंड दीजिए, ठीक है। आ, आ, हम इसको भी यूज कर सकते हैं, जी हाँ। सेलिटिशियन सॉरी, ये भी देखिए हमारे जो आ, हम इसमें ऑयल सॉल्ट जो यूज करते हैं, हमारे नाइन टाइप ऑफ सॉल्ट्स हैं जिनसे हम आ, ये डिफरेंट डिफरेंट मैजिकल सॉल्ट्स बनाएंगे जो कि हम क्लास में सीखेंगे। जैसे सेंधा नमक हो गया, ठीक है, पहाड़ी नमक है जिसको हम लाहौरी नमक भी बोलते हैं, हमारा सी सॉल्ट है, खड़ा नमक है, है ना। मतलब इस तरह से एप्सम सॉल्ट है। बहुत ये नाइन तरह के सॉल्ट्स हैं जिनसे हम सीखेंगे कि कैसे कैसे सॉल्ट बनाते हैं। हम आ, आप में से आ, कितने लोग हैं जो अपने जब मॉपिंग कराते हैं, पोछा लगवाते हैं, उसमें नमक डलवाते हैं? अगर कोई है अपना हैंड रेज कर सकता है और अनम्यूट करके बता सकते हैं। आ, जी गायत्री जी, आप अनम्यूट करके बता सकते हैं। आ, चलो उनका नहीं हो रहा आई थिंक। किरण जी आप बता दीजिए, अनम्यूट करके आप बता दीजिए कि आप कैसे यूज करते हैं।
हाँ मैम, सप्ताह में एक या दो बार खड़ा नमक और ये डाल के पोछा जरूर लगाते हैं।
ठीक है, और फिर उसके बाद क्या करते हैं उसका? जब पोछा लगाया फिर?
उसको घर से बाहर फेंकते, उसका उसका पानी घर से बाहर डालते हैं।
ठीक है, फिर?
नहीं, उससे मुझे घर में जो न- लगती है ना मैम, उसमें फर्क है मुझे।
ओके, देखिए ज्यादातर लोग ना यही चीज करते हैं हम लोग की, देखिए बहुत अच्छी चीज है कि आपको उससे फर्क लगता है, ठीक है, लेकिन आप लोग एक चीज समझने की कोशिश कीजिए कि जब आप नमक से पोछा लगाते हैं, है ना, पोछा लगने के बाद वो तो हमारा जो पोछा लगा है उस वो तो जमीन पे है ना अभी, मतलब नमक से वो हमारा निकला तो, लेकिन उसके बाद हमारे को क्या करना चाहिए, क्योंकि उसके ऊपर जब हम चल रहे हैं, बहुत से घरों में क्या होता है कि हम लोग चप्पल जो है वो साइड पे रखते हैं, नंगे पैर चलते हैं, या फिर अगर चप्पल के साथ भी चल रहे हैं तो अगर कोई नेगेटिव इम्पैक्ट है तो बहुत सा बहुत चांसेस होता है कि वो हमें वापस इफेक्ट करे। क्यों? क्योंकि आपने नमक का पोछा लगाया लेकिन वो नमक अभी वही है, आप एक बार ही पोछा ले रहे हैं, वो लगा रहे हैं, लेकिन वापस उसी बाल्टी में जब उसको आप निचोड़ रहे हैं और लेकिन वापस उसी बकेट में डालते हैं, साफ पानी में डालते हैं। ओके, अगर जो ऐसा करते हैं वो बहुत अच्छा करते हैं, क्योंकि साफ पानी का उसके साथ साथ होना बहुत जरूरी है। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो वो नेगेटिविटी वहीं रह जाती है, ठीक है। आपको जब भी आप न, ये खड़ा नमक डालकर आपको करना है, कुछ लोग जो हैं वो एक खाने वाला नमक भी डालते हैं उसमें, ठीक है, लेकिन हमें खाने वाला नमक नहीं यूज करना। किसी भी रेमेडी में हम खाने वाला सॉल्ट यूज नहीं करते, उसे हम सिर्फ और सिर्फ टेस्ट के लिए ही रखेंगे, ठीक है। और बाकी जो मैंने आपको बताया नाइन टाइप ऑफ सॉल्ट्स, उन्हें हम यूज करेंगे रेमेडी के लिए, ठीक है।
और इसमें हमें पोछा लगाने के बाद जब हम नमक का पोछा लगाते हैं उसके बाद हमें एक बारी खाली पानी से वापस पोछा लगाना चाहिए और वो जो पानी है वो हमें घर के बाहर फेंकना है, ठीक है। और जो लोग घर, जो लोग मान लीजिए ग्राउंड फ्लोर पे नहीं है, फर्स्ट या सेकंड फ्लोर पे रहते हैं, वो ऊपर से तो पानी नहीं फेंक सकते, फिर हमें कोशिश करनी चाहिए इसे हम अपने ड्रेनेज में डालेंगे, ठीक है। घर की बालकनी में जाके वहां पे आप इसे डाल दीजिए एग्जैक्ट उस पॉइंट पे, ठीक है।
मैं कर रही हूँ।
एक सेकेंड होल्ड करेंगे प्लीज, सो सॉरी। ऐसे ही अब मैं आ, आ, हम बात करेंगे कि जब हम नमक से अपने को, जैसे हम लोग जब अपनी नजर उतारते हैं या बच्चे की या किसी की भी नजर अगर हम उतारते हैं तो हम कैसे करते हैं, नमक लेके जब हम अपने चारों तरफ क्यों घुमाते हैं, क्योंकि हमारा ऑरा है, हमारे सबसे पहले इफेक्टेड क्या होता है, हमारा ऑरा। हमारे ऑरा की सेवन लेयर्स हैं, ठीक है। वो जब इफेक्टेड होती है तो हमारा शरीर जो है उसके ऊपर इसका असर आता है, ठीक है। तब हम बीमार पड़ते हैं या जो भी हमारे अंदर कुछ चेंजेस आते हैं वो तब होते हैं अगर कोई नेगेटिव एनर्जीज, इवन जैसे आ, कोई आ, किसी का काला जादू आ, काफी लोग करते हैं, है ना, तो उसका इम्पैक्ट भी तभी आता है अगर हमारा ऑरा क्लीन नहीं है। तो इसको नमक को, सॉल्ट को हम आ, अपनी नजर उतारने के लिए, अपना ऑरा स्ट्रांग करने के लिए यूज करते हैं। इसको हम आ, अपना आ, अपनी जो हमारी बॉडी की जो स्ट्रेंथ है, है ना, उसके लिए हम इसको यूज करते हैं। अब मैं आपको एक और सॉल्ट बताती हूँ। ये सॉल्ट उन लोगों के लिए है जिनको नींद नहीं आती, वो बहुत ज्यादा डिप्रेसिव हैं या एंजाइटी होती है उन लोगों को, ठीक है। आ, या कई बार होता है ना कि हमारे मन में बहुत गलत विचार आते हैं, आ, मतलब अंदर से हमें लगता है कि आ, हमें सोना है लेकिन हमें नींद नहीं आती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि दिमाग में कुछ ना कुछ चल रहा है और जो चल रहा होता है वो ज्यादातर नेगेटिव होता है। यही रीजन होता है कि हम डिप्रेसिव हो जाते हैं, यही रीजन होता है कि हम आ, बहुत ज्यादा आ, हमारे को एंजाइटी होने लग जाती है, है ना। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसके लिए आप नोट कीजिए। इसमें हम लेंगे हाफ का, आप थोड़ी सी कॉफी ले लीजिए क्योंकि ये जैसे थोड़ा सा बनाने के लिए मैं बता रही हूँ, है ना, कि आप यूज कर लेंगे। मान लीजिए आपने एक आप लीजिए हाफ कप लीजिए खड़ा नमक, ठीक है। मतलब अगर आपकी मान लीजिए बॉटल में आप थ्री फोर्थ तो रखेंगे सॉल्ट, ठीक है, खड़ा नमक। और इसमें आप डाल लीजिए जो ऊपर जितना आपकी स्पेस है उसमें आप डालेंगे फिटकरी का पाउडर। मतलब फिटकरी को आप थोड़ा सा ही अगर ऐसे करते हैं तो वो एकदम से पाउडर बन जाता है उसका, ठीक है। फिटकरी का पाउडर। और हम लेंगे कपूर। कपूर भी बहुत इजीली टूट जाता है, उसका भी पाउडर बन जाता है इजीली। फिर हम लेंगे कॉफी, ठीक है। इन चीजों को हम अच्छे से मिला लेंगे। आ, नहीं, मैंने आपको बताया था क्लैरी सेज, क्लैरी सेज ऑयल की भी छह सात ड्रॉप्स, ठीक है। तो आपने ये सारी चीजों को, मतलब मान लीजिए आपका जार में थ्री फोर्थ जार जो है वो आप खड़े नमक से भरेंगे। उसके बाद उसमें कॉफी के दो चम्मच डाल दीजिए और ऐसे ही उसमें एक चम्मच या डेढ़ चम्मच कपूर का डाल दीजिए पिसा हुआ, या एक चम्मच भी इनफ है। और एक चम्मच उसमें आप डाल दीजिए, एक से डेढ़ चम्मच आप डाल दीजिए फिटकरी, ठीक है। इसको अच्छे से आप मिला लेंगे, ठीक है। वही हमारा रहेगा प्रोसेस। हम हमेशा यूज करेंगे लकड़ी का चम्मच या फिर प्लास्टिक का चम्मच, ठीक है। हम सिर्फ वुड एंड प्लास्टिक यूज करेंगे, हम इसमें कोई भी मेटल यूज नहीं करेंगे, ठीक है। इसको अच्छे से मिलाने के बाद, ठीक है, फिर हम इसे क्या करेंगे, ये आ, इस सॉल्ट को आप ये भी सेम आप इसको भी कर सकते हैं इसके, लेकिन बहुत अच्छे रिजल्ट्स अगर आपको देखने हैं जिनको नींद की प्रॉब्लम और ये डिप्रेशन है, वो अगर इसे अपने ऊपर रब करते हैं या जैसे नहा नहा लिया आपने, सोप लगा लिया, उसके बाद आप इसे लगा लीजिए, ठीक है। और एक बारी साफ पानी से सिर्फ अपने ऊपर जैसे दस पंद्रह मिनट आप रुक जाइए वहीं पे वॉशरूम में ही, और उसके बाद अपने ऊपर पानी डाल लीजिए, ठीक है। लेकिन अगर आपको इसके हंड्रेड एंड वन परसेंट रिजल्ट लेने हैं तो आप इसे कीजिए सैटरडे को। सैटरडे को करने के करने के लिए आपको क्या करना है, सेम हमारा रहेगा। आप इसे आ, अपने हाथ पे लेंगे, हाथ पे लेके इसको थोड़ा सा गीला करके रब करके एक बार लगा लीजिए। इवन अगर किसी को एक्ने होता है ना, या चेहरे पे कुछ आ, कई बार होता है कि पिंपल्स आ रहे हैं लेकिन वो आ, समझ नहीं आता कि भाई क्यों आ रहे हैं। एक तो होता है हमारा एज की वजह से भी होता है कि जब आ, मतलब कि हम ग्रोइंग एज में है, लेकिन कई बार वैसे ही हमारे शरीर पे फोड़े फिंसी आना शुरू हो जाते हैं। तो ये उस तब भी आपको काम करेगा। मतलब अगर वो आ, मैं बहुत ज्यादा पक चुके हैं तब आप नहीं लगाएँगे, ठीक है, तब आप अपना फेस अवॉइड करके बाकी शरीर पे लगा सकते हैं। लेकिन अगर आपकी वो टेंडेंसी है तो आप इसको यूज कर सकते हैं। इसको एक बार ही रब करके रात में सो जाइए और सुबह इससे नहा लीजिए। लेकिन ये आपको करना है सैटरडे को, ठीक। आप इसको 21 सैटरडेज करके देखिए और आप देखेंगे आपको अमेजिंग रिजल्ट्स मिलेंगे इसके। मतलब आप कई बार होता है ना कि हम लोग दवाइयां भी खा रहे हैं, इवन डिप्रेशन वालों की मेडिसिन इस रेमेडी से 21 टू 45 डेज जब वो करते हैं, उस उनकी मेडिसिन या तो खत्म हो जाती हैं या ना के बराबर हो जाती हैं। जो बहुत हाई डोज लेते हैं उनके लिए, जैसे उनको फ्रीक्वेंट नहीं खानी पड़ती, ठीक है। तो सबने नोट कर लिया? क्या मुझे रिपीट करना है इसको? आप मुझे चैट में एक बार बता सकते हैं अगर नहीं समझ।
हेलो, राधे राधे मैडम।
जी जी जी, राधे राधे मैम।
मैडम ये दो क्वेश्चन हैंड रेज है, उनके क्वेश्चन ले लेते हैं पहले, फिर आगे करते हैं ना।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल,
यस मैम बोलिए।
हेलो।
मैडम आपकी आवाज आ रही है, राधे राधे बोलिए।
राधे राधे मैम। मैम अभी क्लेरेसीज का, क्लेरेसीज का आपने बताया वायल, मैम बेसिकली होता क्या?
राधे राधे।
अ,
ये ये आपको ना पूजा की शॉप पे मिलेगा, ज्यादातर पूजा में यूज होता है ये। अदरवाइज जहां पे भी एसेंशियल ऑयल है ना, ये आपको मिलेगा। ये हमारे हमारे से नेगेटिविटी रिमूव करने में इसके बहुत अच्छे रिजल्ट होते हैं।
मैम ये अमेज़न पे होगा ना?
हाँ जी मैम।
हाँ जी हाँ, ये जितने भी आपको मैं ऑयल्स बता रही हूँ,
मैडम आपको लिंक चाहिए तो मेरे से ले लेना है ना।
ओके मैम। मैम आप प्लीज इसको अगर आप उस पर भी चैट पे भी डाल दोगे ना तो सबको इजी हो जाएगा, क्योंकि स्पेलिंग्स में ना हो सकता है मिस्टेक है। अमेज़न पे मैंने ट्राई करा, मेरे को नहीं दिख रहा, that's why.
देखिए
मैडम मैं भी आपको लिंक शेयर करती हूँ।
Okay, thank you ma'am.
जी, और आ, हम जैसे इसको क्लास में भी करेंगे और आपको आ, ये इजीली अमेज़न पे या जो हमारी साइट्स है उन पे आपको इजीली मिल जाएगा।
मैडम जो भी क्लास ज्वाइन करेगा ना उनको सारे अमेज़न के सारे लिंक प्रोवाइड कराए जाएँगे, डोंट वरी। बाकी आप किसी भी है ना पुराने पंसारी की शॉप पे या एसेंशियल ऑयल की शॉप पे या मेडिकल स्टोर पे ये सारी चीजें अवेलेबल होती हैं। बाकी आपको अमेज़न आज की तारीख में सबके लिए कंफर्टेबल है, तो वहाँ का आपको मैं लिंक है ना क्लास के अंदर प्रोवाइड करा दूँगी। मैडम वन सेकेंड, एक मिनट में पहले है ना क्लास के बारे में बात कर ही लेते हैं।
जी जी
तो ये जो मैम की क्लास आने वाली है,
जी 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 बिल्कुल।
जो कल से ही है, ट्वेंटी थर्ड से है। टाइम यही रहेगा फाइव थर्टी का। इसके अंदर मैम आपको, मैडम कितने तरीके के सॉल्ट बनाना सिखाएंगे आप?
ये हम 25 टू 30 सॉल्ट है। हो सकता है कराते कराते इसमें एक आधा हम और ऐड ऑन कर लें।
तो अप्रॉक्स थर्टी तरीके के सॉल्ट है जो आपकी लाइफ की हर तरीके की प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए होते हैं, नेगेटिविटी के लिए है।
जी जी।
अ, मैडम इसका कंटेंट एक बार आप शेयर कर देना कि क्या क्या है।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल
अभी मैं जब पोस्टर हटाऊंगी उसके बाद आप शेयर कर देना। तो ये पांच दिन की क्लास है, वेरी नॉमिनल प्राइस पे है।
बिल्कुल।
फाइव डेज मतलब पर डे की क्लास अगर आप देखोगे तो अप्रॉक्स वन हंड्रेड रुपीज की है, पर थर्टी काइंड ऑफ सॉल्ट आपको बनाना सिखाया जाएगा। कल से क्लास है, फाइव थर्टी की क्लास है, मैक्सिमम सेवन तक ये क्लास चलेगी। इसका एनर्जी एक्सचेंज है ट्रिपल फाइव। तो जो भी इस क्लास को ज्वाइन करना चाहते हैं, मैं पेमेंट डिटेल भी आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। वन सेकेंड, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पेमेंट डिटेल है पेटीएम, जीपे, फोन पे नंबर है double nine double nine zero six three seven eight four, और नीचे दिए गए नंबर पर आप उसका स्क्रीनशॉट शेयर करेंगे eight two zero nine six double seven nine seven nine पर। आप इसका स्क्रीनशॉट डाल देंगे तो मैं आपको पेड ग्रुप में ऐड कर दूंगी। तो जो भी ज्वाइन करना चाहता है प्लीज नीचे दिए गए नंबर पे कनेक्ट भी कर सकता है। It's a very nominal price, triple five के में आपको ये क्लास फाइव डेज की क्लास मिलने वाली है। आप ज्यादा से ज्यादा मैम से जुड़े और मैम का वे ऑफ टीचिंग और way of explanation for every salt और जो है वो आप जाने सीखें। बहुत बहुत स्वागत है आप सब लोगों का क्लास में। मैडम एक बार आप मुझे वो बता सकते हैं कंटेंट की किस तरीके के सॉल्ट बनाना सिखाएंगे आप?
जी जी बिल्कुल। एक सेकेंड, एक सेकेंड मैम, कुछ इसमें एक सेकेंड जी। मैम इसके अंदर हम जो सॉल्ट बनाना सीखेंगे, प्रोटेक्शन ऑयल, प्रोटेक्शन सॉल्ट होगा नेगेटिविटी रिमूव करने के लिए। और अ, आप देखते हैं कि आजकल रिलेशंस का बहुत इशू रहता है, है ना? मतलब रिलेशंस में बहुत जल्दी प्रॉब्लम्स आती हैं, छोटी छोटी चीजों के ऊपर ही रिलेशन बिगड़ने लग जाते हैं। उन्हें कैसे हम ठीक कर सकते हैं उसके लिए हम सॉल्ट बनाएंगे। हम बिजनेस सॉल्ट बनाएंगे एंजाइटी के लिए, जैसे नींद नहीं आना उसके लिए। इसके साथ साथ हम जैसे मनी से रिलेटेड है ना, मतलब किसी का जैसे हम पैसा तो कमाते हैं, बहुत से लोगों के साथ ये होता है कि पैसा अच्छा कमा रहे हैं, अच्छी अर्निंग है, लेकिन वो टिकता नहीं है। वो जैसे कहते हैं ना कि सैलरी मिली और उससे पहले ही खर्चे पता होते हैं कि इस महीने के ये ये एक्स्ट्रा खर्चे हैं, ठीक है। तो उनसे हम कैसे छुटकारा पा सकते हैं, उसमें भी सॉल्ट हमें हेल्प करेगा, उसके लिए हम सॉल्ट बताएंगे। और ब्लैक मैजिक, ठीक है, ब्लैक मैजिक से रिलेटेड और इस तरह के कई सारे सॉल्ट हैं जो हम आपको बताएंगे। जैसे आपने अभी मैंने बताया, मैं आपका मनी से रिलेटेड, आपका मनी फ्लो अच्छा हो जाए उसके लिए अपने रिलेशंस को आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आप अपनी नेगेटिविटी कैसे हटा सकते हैं, अपने साथ प्रोटेक्शन कैसे, मतलब कि आप अगर घर से बाहर जा रहे हैं तो भी आप इसका इसको प्रोटेक्शन की तरह कैसे यूज कर सकते हैं कि आप बाहर जा रहे हैं लेकिन आप किसी भी नेगेटिव चीज का इम्पैक्ट आपके ऊपर नहीं आ रहा। इसके साथ साथ इन सॉल्ट को सीख के एक चीज और आप कर सकते हैं जो कि मैं कहूंगी वो भी मैजिकल है, आप इससे अर्निंग कर सकते हैं। हमने इसको अपने यूज के लिए तो बनाया ही, लेकिन इसके साथ साथ आप इसे घर बैठे अपना सोर्स ऑफ इनकम भी बना सकते हैं। वो कैसे? अगर आप अमेज़न पे देखेंगे या और बहुत सारी जो ऑनलाइन साइट्स हैं उन पर अगर आप देखेंगे तो ये सॉल्ट जो है काफी एक्सपेंसिव मिलते हैं, ठीक है। आपको छोटी छोटी जार हैं जो 700 800 इस तरह के मिलते हैं, लेकिन जब आप इनको बनाएंगे तब आप देखेंगे कि इसके अंदर आपकी लागत क्या है और आपका मुनाफा क्या है। और आपको कहीं नहीं जाना, सिर्फ एक दिन, या तो आप अगर ऑनलाइन मंगवा रहे हैं तब तो आपको वो भी नहीं जाना, घर बैठे हुए आपने सिर्फ ऑर्डर करना है, ठीक है। और अगर कोई किसी को ऑनलाइन नहीं अवेलेबल हो रहा है, या मतलब मान लीजिए वो नहीं जानता है कि ऑनलाइन मैं कैसे करूं, तो आपको सिर्फ एक दिन के लिए मार्केट जाना है और आप ये सारा सामान ला सकते हैं, इसे बनाइए और उसके बाद इसे आप सेल कीजिए। और आ, मतलब मैं गारंटी करती हूँ कि अगर आप इसको थोड़ा सा भी, चाहे कहते हैं ना कि आ, एक फ्रेंड को जब देंगे और जब वो इसके रिजल्ट देखेगी तो वो डेफिनेटली दूसरे को रेकमेंड करेगी ही करेगी, ठीक है। इसके इतने अच्छे रिजल्ट्स आते हैं। तो आप देखिए कि कोई ऐसी चीज जिसको सीखने में हमारे थोड़े से पैसे लग रहे हैं, ठीक है, और ये एक ऐसी चीज है जो आपने एक बार ही सीखी और वो लाइफ टाइम के लिए आपके साथ है। और उससे जो लोग घर बैठ के चाहते हैं कुछ अर्निंग करना या तो वो इसको कितनी इजीली यूज कर सकते हैं अपना सोर्स ऑफ इनकम के लिए, ठीक है। और इसके आप इसे ट्राई करेंगे तो आप देखेंगे कि जेन्युइनली लोग जैसे क्योंकि आजकल जैसे लोग बहुत अवेयर हो रहे हैं इन चीजों के लिए। मान लीजिए पहले हम लोग इतना ज्यादा मतलब स्पिरिचुअलिटी की तरफ लोग काफी जा रहे हैं अब, है ना। या पहले हम लोग रेकी के बारे में इतना नहीं जानते थे, पहले हम इन सॉल्ट्स के बारे में ज्यादा नहीं जानते थे, बस इतना पता था नमक लो और उतारा करो और उसके बाद उसको कर दो। कई लोगों को तो ये भी नहीं पता होता था कि उसके बाद इसे फ्लश करना है या घर के बाहर डालना है, ठीक है। तो हम लोग इसको अब आपको पता चलता है कि कितना कुछ हम कर सकते हैं। आप इन मोडालिटीज में अगर आते हैं, अगर आप इन चीजों को सीखते हो तो आप अपने आप को, एक तो अपने लिए कितना अच्छा उसका यूज करते हो, हर नेगेटिव चीज से आप बचते हो। दूसरा, आप इसको as a source of income use करते हो। और जो भी लोग आप में से अगर कोई जो लोग टैरो या कोई इस तरह की हीलिंग मोडालिटी में है, उसके लिए तो ये सॉल्ट बहुत ही जरूरी है। वो इसलिए जैसे मैं टैरो रीडिंग करती हूँ, न्यूमरोलॉजी करती हूँ, रेकी करती हूँ। न्यूमरोलॉजी से तो उतना हम सामने वाले की नेगेटिविटी नहीं लेते है ना, लेकिन जैसे टैरो कर रहे हैं या रेकी कर रहे हैं तो उसमें अगर हम अपने को प्रोटेक्ट करके नहीं चलते हैं तो चांसेस होते हैं कि उसका कुछ ना कुछ इम्पैक्ट, मान लीजिए मतलब ऐसा वाला नहीं मैं कहूँगी कि अगर उसकी लाइफ वर्स्ट है तो हमारी हो जाएगी, नहीं, लेकिन हल्का फुल्का वो आप पे इफेक्ट हो सकता है, ठीक है। <clears throat> लेकिन अगर आप ऐसा नहीं कर, मतलब अगर आप अपनी प्रोटेक्शन रखते हैं तो आपको किसी भी चीज से कोई डर नहीं है। बिंदास आप जो करना चाहते हैं आप उस मोडालिटी को करिए, ठीक है। और आ, मैं भी अपने पास जैसे सॉल्ट बना के रखती हूँ और आ, क्योंकि रीडिंग्स करती हूँ तो अपनी प्रोटेक्शन के लिए मैं करती हूँ। इनफैक्ट मैं अपने घर में और अपने अलग अलग जैसे बच्चों के रूम में भी मैंने रखा हुआ है। तो ये हमारे लिए देखो, जिस चीज में हमारे को फायदा मिल रहा है, ठीक है, उस चीज को करने में कुछ नुकसान नहीं है, है ना। तो इसलिए आप देखेंगे कि हम किस तरह से सॉल्ट को यूज करके हम अपनी लाइफ में कैसे ड्रास्टिक चेंजेस लेके आ सकते हैं।
अ, कई बार क्या होता है कि हम, अ, जो लोग बिजनेस में हैं या इनफैक्ट ऑफिस में हैं, है ना, हम देखते हैं कि, अ, घर में सब कुछ अच्छा है, हम ठीक रहते हैं, लेकिन जैसे हम ऑफिस के अंदर जाते हैं, हम अपने अंदर हमारे कोई, अ, हम हमारा मूड एकदम से चेंज हो जाता है, हम थोड़े एग्रेसिव हो जाते हैं। ये सब क्यों होता है? वहाँ के एनवायरनमेंट में जो नेगेटिविटी है, नेगेटिविटी का मतलब हमेशा कोई, अ, जादू टोना नहीं हो गया। नेगेटिविटी का मतलब अगर कोई आपसे ऊंची आवाज में बात कर रहा है या अगर आपसे कोई गाली गलौज करके बात कर रहा है ना, तो वो भी एक नेगेटिव इम्पैक्ट हम पे आता है। और वही अगर आपके साथ कोई थोड़ा सा प्यार से बात करता है तो आपको कितनी अच्छी फीलिंग आती है, आपका दिल करता है कि मैं इससे फिर से बात करूं, है ना। या अगर आप किसी की आवाज सुनते हैं, आपको उसकी आवाज सुन के एक रिलैक्स मिलता है कि हाँ मैं उसे अगर, अ, कई बार होता है कि किसी कोई इंसान है वो आप हमेशा, अ, बहुत पॉजिटिव बातें करता है, तो जब हम कभी नेगेटिव, अ, मो-, हमारे को लगता है कि हम अच्छा नहीं फील कर रहे, लो फील करते हैं, तो हम क्या करते हैं, हम उस इंसान से बात करना प्रेफर करते हैं कि शायद उससे बात करूंगी तो शायद कुछ फर्क आए, है ना। तो और वो होता भी है, वो आपके साथ बात शुरू ही करते हैं तो आपको एक पॉजिटिव वाइब्स आनी शुरू कर होती हैं। वो क्यों? क्योंकि उनका ऑरा बहुत अच्छा होता है और सेम वही अच्छा ऑरा हम अपना भी बना सकते हैं, हमसे भी वो वाइब्स आ सकती हैं, हमसे भी लोग मिलना, अ, चाह, अ, चाह सकते हैं। मतलब हम अपनी लाइफ में वो सारी पॉजिटिविटी ला सकते हैं। कैसे? इन मैजिकल सॉल्ट्स को बना के, ठीक है। और इसको आप सिर्फ मतलब, अ, ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ अपने ऊपर यूज कर रहे हैं, आप घर में यूज कर रहे हैं। आप इसको, अ, जब लोगों को देंगे, वो इसके जब रिजल्ट्स देखेंगे तो, अ, जो वो आपके साथ शेयर करेंगे, है ना, तो उसमें भी आपको ऐसा लगेगा कि आप जरिया बने ईश्वर और उसके बीच में उनकी लाइफ में खुशियां लेकर आने का, उनकी लाइफ से उन प्रॉब्लम्स को हटाने का। इसलिए भी हमें ऐसी चीजें सीखनी चाहिए कि जिससे हम अपने साथ-साथ औरों का भी भला कर सकें। एग्री करते हैं आप लोग मेरी बात से? अगर हाँ तो चैट में डालिए। बहुत से लोगों के कैमरास ऑफ हैं, या तो, आ, मतलब अगर आप ऑफ ऑन करेंगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा, या मतलब मुझे भी लगेगा कि हाँ आप लोग इंटरेस्टेड हैं मुझे सुनने में। अदरवाइज ऐसे लगता है कि अंधेरा छाया हुआ है।
मैडम एक बार बात कर लेते हैं। मधु जी।
जी जी।
हेलो।
जी मधु जी।
हाँ, आप खड़ा नमक बोलते हो, क्रिस्टल फॉर्म में लेना, पाउडर फॉर्म में लेना?
पाउडर फॉर्म में मिलता है, आप मतलब वैसे भी मिलता है हमें, लेकिन ये अगर पाउडर फॉर्म में लेंगे तो ज्यादा अच्छा है।
अच्छा, नहीं ऐसे क्रिस्टल फॉर्म में मिलता है मार्केट में।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ, क्रिस्टल फॉर्म में मिलता है। उसको अगर आप हल्का सा वो करेंगे ना, लाइक अगर आप जार में इसको करेंगे, मिक्सी में करेंगे तो बहुत ज्यादा नहीं चलाना है, बस वो अ, एक दो बारी बस इसको करके छोड़ देना, बस वो थोड़ा।
मैडम रेमेडी के लिए पाउडर फॉर्म में चाहिए, आप वहाँ से है ना क्रिस्टल फॉर्म में ले आओ उसको, हमाम दस्ते में कर लो, मिक्सी में कर लो, जिसमें भी समझ में आओ उसमें कर लो।
हाँ, मतलब बहुत ज्यादा हमें पाउडर नहीं बनाना है, है ना, मतलब अदरवाइज ये भी दिमाग में आता है लो फिर एक और मेहनत, उसको पहले पाउडर बनाओ, तो हमें बहुत ज्यादा भी उसको वो नहीं करना है, मतलब इतना हो जाए, क्योंकि देखिए जो आप रब करना है आपको, है ना, अपने स्क्रब की तरह से यूज करेंगे उसे ऑब्वियसली आप ज्यादा खड़ा नहीं रख सकते हैं, लेकिन जिस तरह से आप स्क्रबर देखते हैं कि वो इतना होता है कि आपको नुकसान भी नहीं पहुंचाता, उतना जी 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 बिल्कुल वैसा कर सकते हैं।
अच्छा, थोड़े ग्रेनुअल्स टाइप। ओके।
और पोछा वगैरह में अगर उससे थोड़ा सा बड़ा भी हुआ तो कोई अ, उसका नुकसान नहीं है।
जी अनिल जी।
जी काजल जी।
मैडम एक सेकंड, अनिल जी।
नमस्कार मैम।
अ, नमस्कार जी।
नमस्कार। आज मैंने आपका अटेंड किया, बीच में कर पाया, तो अच्छा पढ़ाया आपने।
Thank you.
मैडम माफी के साथ एक चीज पूछना चाहता हूँ।
जी।
जब भी हम Remedies करते हैं, हम ये सी सॉल्ट कभी नहीं इस्तेमाल करते, जो मैंने पढ़ा है। मैं बता दूं पहले आपको, उसका रीजन ये है कि ये राहु को रिप्रेजेंट करता है।
हम्म हम्म।
ये जितना मैंने पढ़ा है, मैं देखिए मैं माफी के साथ आपसे कह रहा हूँ।
देखिए अ,
और हम जब भी करते हैं, हाँ, जब भी हम करते हैं, मैंने इन्हीं प्लेटफॉर्म से पढ़ा है, राहुल जी के, संदीप जी के, ये जो हैं, तो मैं मुझे जो पता है, लोग अक्सर यही गलती करते हैं कि वो घर में जो है ये सी सॉल्ट वाले का पोछा लगा देते हैं, जबकि वो राहु को रिप्रेजेंट करता है।
नहीं नहीं नहीं, it's okay. हम्म।
एक मिनट, और हमें इस्तेमाल करनी चाहिए, और जो हमें इस्तेमाल करना है दैट इज रॉक सॉल्ट, वो मंगल को इस्तेमाल करता है, वो महावत है, राहु हाथी है।
खड़ा नमक का लगाना है घर में।
तो ये मेरा सबमिशन है। आपने पढ़ाया अच्छा है और मुझे अच्छा लगा, रिफ्रेश हुई मेरी knowledge.
Thank you. देखिए अपनी knowledge, अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करना चाहिए।
So nice, thank you.
जैसे हम कहते हैं ना कि कई बारी हमारे जो बच्चे हैं वो हमें कुछ ऐसी सीख देते हैं जो हमें सच में नहीं मालूम होता, और आ, हम उसको जब हम ब-, और मतलब आज की डेट में अगर आ, मैं बोलूं मैं टेक्निकली बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं हूँ, तो मैं क्या करती हूँ, थैंक यू जी, मैं क्या करती हूँ, कोई चीज नहीं तो मेरे बच्चे जो छोटे बच्चे मैं उनसे पूछती हूँ कि अच्छा मुझे बता दो। अगर हमें कोई चीजें ऐसे पता चलती हैं तो उसमें हमें सीखना चाहिए और बताने वाले का शुक्रिया करना चाहिए कि उसने हमें बताया, ठीक है।
अब इसीलिए हम लोग उस
पर मैम आपने एक सेकंड अनिल जी, राधे राधे। सर आपने जो बोला ना वो बिल्कुल सही है, पर मैम जिस अ, नमक की बात कर रही थी वो खड़ा नमक है, वो समुद्री नमक स- सेंधा नमक की बात नहीं कर रही थी मैम।
खड़ा नमक
क्रिस्टल फॉर्म में जो खड़ा नमक आता है जिसको मोटा नमक भी बोलते हैं, उसी को यूज करना होता है।
जी, इसीलिए मैंने क्लियर किया था कि मैं खड़ा नमक की बोल रही हूँ कि खड़ा नमक। तभी मैंने बताया था शुरू में ही कि कुछ लोग तो ये जो हम खाने में नमक यूज करते हैं वो ही डाल लेते हैं। इनफैक्ट मेरी कोई नोन है, वो अब यही करते थे, खाने वाला नमक उसमें डाल देते थे थोड़ा सा कि ये हो गया, तो लेकिन वो नहीं करना है।
नहीं, क्योंकि इसमें क्या है, बाकायदा अगर आपको बोला है कि एक क्वांटिटी बनाने के लिए फाइव ड्रॉप्स ऑफ ऑयल चाहिए या five drops of rose oil चाहिए या कुछ भी चाहिए, तो वो उतना ही चाहिए, तभी वो इफ- इकट्ठा वो रेमेडी की तरह होता है। Yes Mamta ma'am.
Radhe Radhe ma'am.
Radhe Radhe ma'am.
Ma'am एक क्वेश्चन था मेरा, जैसे जब भी हीलिंग करते हैं ना, रेकी की जैसे करते हैं हम, तो उसके बाद भी हाथों में रह जाता है थोड़ा सा, वो बाद में महसूस होती रहती है, तो उसको कैसे डिस्कनेक्ट करें?
तो आप तो ये जरूर सीखिए। <laughs> देखिए, जैसे मैंने आपको बताया मैं भी रेकी ग्रैंड मास्टर हूँ, लेकिन जब आप अपनी प्रोटेक्शन अच्छे से करते हैं तो बिल्कुल कुछ नहीं होता।
हम्म।
मैं हीलिंग्स भी करती हूँ।
मैं बहुत सी बार डिस्कनेक्ट करना भूल जाती हूँ, जैसे बच्चों की भी करी तो मैं डिस्कनेक्ट करना भूल जाती हूँ, तो फिर उसके बाद जैसे मैं सोफे को भी टच करूँगी, कुछ भी टच करूँगी तो मुझे हाथों में महसूस होता रहता है।
ये तो देखिए, डिस्कनेक्ट, इसका जवाब आपने खुद ही दे दिया। डिस्कनेक्ट तो मतलब भूल, ऐसी चीजें जैसे कहते हैं ना कि हमें अगर हम कोई मेडिसिन खा रहे हैं तो हमें मेडिसिन नहीं भूलनी है, तो डिस्कनेक्ट करना उतना ही जरूरी है। हमें अगर हम डिस्कनेक्ट नहीं कर रहे हैं इट मीन्स हम उसके साथ कनेक्टेड हैं। इसलिए हम दो बार ही डिस्कनेक्ट करते हैं। हम पहले ब्लेस एंड डिसमिस करते हैं, जिसकी हमने रेकी करी है उसे हम पहले ब्लेस करते हैं और उसको स्टेबलाइज करते हैं। उसके बाद हम उसके साथ जो इमोशनली और अगर कुछ भी नेगेटिव इम्पैक्ट उसका अगर आ रहा है तो उससे डिस्कनेक्ट करते हैं। और ये हमें hundred and one percent, two hundred percent करना ही करना है।
तो बहुत सी बार तो मुझे एक घंटे बाद याद आता है कि मैंने अपनी कोड, फिर मैं कोड कटिंग करती हूँ खुद की फिर।
नहीं, आप वो करिए, लेकिन जब आप हीलिंग करते हैं तो अ, ये सॉल्ट बनाकर आप इसको एक बाउल में रख लीजिए, सबसे अच्छा यूज। क्योंकि देखिए कुछ सॉल्ट हैं जैसे जिनको हमें अपने ऊपर लगाना है, जैसे ये जो हमारा, अ, जो नजर के लिए है, जैसे या डिप्रेशन से रिलेटेड है ये कैसे, लेकिन ज्यादातर जैसे जो सॉल्ट है हमारे उनको हम बाउल में रखते हैं। बाउल में रख दीजिए खुला, ठीक है, और उसको जहां पे आपने रखा है उसे वहीं रहने दीजिए। वो आ, हो सकता है आपका चार पांच दिन आराम से निकल जाए, हो सकता है वन वीक निकल जाए, ठीक है। लेकिन वन वीक के बाद तो उसको अगर उसमें मान लीजिए आपको लग रहा है कि नहीं कोई स्मेल नहीं आ रही है या उसमें कुछ मॉइस्चर भी नहीं आया है, तो भी उसे चेंज करना है। क्योंकि कई बार क्या होता है कि हमें चीजें पता नहीं चलती हैं, लेकिन आ, उसमें कुछ ना कुछ उसका असर होता है ना। लेकिन अगर किसी
मैम उसके बाद उसको टॉयलेट में फ्लश कर दे।
उसे हमेशा फ्लश करते हैं, जब भी हम कोई भी रेमेडी अगर करेंगे सॉल्ट से रिलेटेड, उसे हम हमेशा फ्लश करेंगे, ठीक है। जो लोग ग्राउंड फ्लोर पे रहते हैं वो इसे घर के बाहर थ्रो कर सकते हैं, ठीक है।
ओके।
अदरवाइज आप इसे फ्लश कर दीजिए, वो सबसे अच्छा ऑप्शन है, ठीक है।
मैं एक एविल आई की प्रॉब्लम मुझे बहुत ज्यादा होती है, जैसे किसी ने थोड़ा सा मेरे बारे में बात भी करी तो फटाफट से मेरी आंखें चढ़ जाती, मुझे पता चल जाता है।
बहुत से लोगों के साथ होता है ऐसा। तो आ, मतलब मैं इसलिए नहीं कह रही कि आ, मैं सिखा रही हूँ, लेकिन मैं जरूर बोलूंगी कि आपको ये सीखना चाहिए कि आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा।
हम्म, करती हूँ मैं।
जी।
बिल्कुल।
Thank you ma'am. Kajal madam अपना वीडियो खोल सकते हैं तो मैं आपको अनम्यूट कर पाऊंगी। यस अनुराधा जी।
Hello ma'am.
हाँ।
हेलो
Hello.
जी ma'am.
Hello ma'am, Radhe Radhe.
Radhe Radhe ma'am.
Ma'am एक क्वेश्चन था, जैसे हम ओपन में, जैसे अपने रूम में या बाहर के ड्राइंग रूम में या कहीं भी जो सॉल्ट रखते हैं, तो ये खड़ा वाला सॉल्ट रखना चाहिए या जो फिटकरी वाला जो होता है डेली वो रखते हैं?
अगर आपका कहने का मतलब है अगर हम ये सॉल्ट बना के नहीं रखते, अगर हम सिर्फ सॉल्ट रखते हैं, है ना, तो हमें आ, कोशिश ये करनी चाहिए कि हमें फिटकरी और आ, जो हमारा सी सॉल्ट है उसको मिक्स करके रखें,
जी। जी। हम्म। ओके।
या खड़ा नमक, ठीक है, खड़ा नमक और फिटकरी या कपूर, इनमें से एटलीस्ट कोई चीज बीच में जरूर डालें उसके।
मैडम मेरी स्क्रीन दिख रही है?
ओके बहुत।
आ, हाँ जी दिख रही है।
मैम यहाँ पे देखिए बहुत तरीके के सॉल्ट हैं, जब आप गूगल पे लिखते हैं ना तो ये देखिए लिखा हुआ है सॉल्ट खड़ा नमक, ठीक है। तो ये जो क्रिस्टल फॉर्म वाला है ना यही लेना है।
हाँ जी।
इसमें देखो पिंक सॉल्ट भी दिख रहा है, पर हमें वो रॉक सॉल्ट नहीं लेना है। इसमें जो सॉल्ट खड़ा नमक लिखा हुआ है क्रिस्टल फॉर्म में है, वो ही लेना है, ठीक है।
ओके। ओके।
आप, मैं आपको बोल रही हूँ, आप किसी भी पूजा की जो जहाँ पे सिर्फ पूजा का सामान मिलता है उसको बोलोगे कि खड़ा नमक दे दो, मोटा नमक दे दो, तो आपको वो खड़ा नमक ही देगा। और सेंधा नमक या रॉक सॉल्ट, या भी एक मैम मेरे से पूछ रही थी चैट में, तभी मैंने ये इमेज दिखाई है, ठीक है। सेंधा नमक इज वेरी डिफरेंट थिंग, समुद्री नमक जिसको बोलते हैं, रॉक सॉल्ट बोलते हैं, पिंक सॉल्ट बोलते हैं, वो अलग अलग चीजें हैं।
जी।
उस बहुत सारी Remedies में वो भी काम आएगा। जैसे मैंने एक सॉल्ट का नाम लिया था एप्सम सॉल्ट, ठीक है, वो भी अलग तरीके का सॉल्ट होता है। ये सारी चीजें जब आप क्लास में आओगे, जो क्योंकि थर्टी तरीके के जो आपको सॉल्ट बनाना सिखाए जाएँगे, तो उसमें बहुत सारी चीजें हैं, ऑयल्स भी लगते हैं, कलर भी लगते हैं, और ये लगता है। और मैं बोल रही हूँ आपको ईच एंड एवरीथिंग का मैं आपको लिंक प्रोवाइड करा दूँगी, और अगर आप मेरे से लेना चाहेंगे तो मैं वो भी प्रोवाइड करा दूँगी। जी मैम।
इतना सब कुछ, इतनी, अ, इतना सब कुछ मिल रहा है आपको। <laughs> तो, अ, जी जी
मिल जाए।
मैंने कुछ नहीं बोला मैम। <laughs> अनुराधा मैम आपको कुछ पूछना है?
ओके।
हाँ जी मैम, मैं ये पूछ रही थी कि मैम जो खड़ा नमक रखेंगे अगर हम उसमें कपूर मिलाते हैं तो अ, मतलब चेंज नहीं होगा उसका? जो कपूर है उसकी स्मेल तो बहुत जल्दी खत्म हो जाएगी या, या उसको टाइम टू टाइम चेंज करते रहें फिफ्टीन डेज में?
देखिए ये तो फिफ्टीन डेज तो ज्यादा हो गए, तभी मैंने आपको बताया कि कोशिश करिए कि उसको पर मतलब, अ, हर हफ्ते उसको चेंज कर लीजिए, ठीक है। अगर हर हफ्ते नहीं करना चाहते हैं तो दस से बारह दिन, ठीक है, क्योंकि सेम सॉल्ट हमें बहुत ज्यादा देर तक नहीं रखना चाहिए, क्योंकि कई बार क्या होता है, जैसे मैंने बताया कि जरूरी नहीं है कि हर तरह की, अ, नेगेटिव, अ, चीजें जो हैं वो हम फील कर सकें, ठीक है, लेकिन कुछ ना कुछ, क्योंकि देखिए अगर, अ, आप ऑफिस में या घर में, घर में कोई ना कोई बाहर का लोग तो आते होंगे, है ना, कौन किस एनर्जी के साथ आ रहा है हमें नहीं पता।
हाँ जी, हाँ जी।
जैसे मैंने बताया कि, अ, मतलब हम लोगों के कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो हमारे, अ, सामने अगर आते हैं तो हमें लगता है कि थोड़ा बच के निकल जाएं इससे, कि बहुत नेगेटिव वाइब्स आ रही होती हैं उससे, चाहे वो हमें कुछ नहीं कह रहा, लेकिन फिर भी आपको कुछ ऐसा फील होता है, तो इट मीन्स कि कुछ तो नेगेटिव है वहां पे, जो, अ, हो सकता है हमारे लिए कि, अ, मतलब मुझे अभी इफेक्ट नहीं कर रहा, लेकिन मेरे घर के किसी और मेंबर को कर सकता है अगर वो मेरे घर में आ रहा है तो, है ना। तो इसलिए हमारे को, अ, वन वीक के बाद सॉल्ट को चेंज कर लेना चाहिए।
मैम जो ये सी सॉल्ट होता है वही सेंधा नमक होता है ना?
अ, सेंधा नमक अलग है,
ओके।
आप उसमें एक बार ही देखेंगे ना तो आपको उसमें मालूम हो जाएगा, ठीक है। आप गूगल करेंगे उसमें आपको अलग से मालूम हो जाएगा।
Okay ma'am.
मैडम एक सेकंड।
वन सेकेंड, मुझे एक मिनट दे दीजिए। तो जो लोग अभी जुड़े हैं और जो मैसेज करें, क्लास कल से ही है, फाइव डेज की क्लास है। तो आपकी क्लास कल से चालू होगी, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस तक आपकी क्लास ओवर हो जाएगी। मतलब सैटरडे बाय सैटरडे आपकी क्लास ओवर हो जाएगी। एनर्जी एक्सचेंज इसका सिर्फ ट्रिपल फाइव है। थर्टी तरीके के आपको सॉल्ट बनाना सिखाए जाएँगे, जो रिलेशनशिप, नेगेटिविटी, ऑरा और भी बहुत सारा करियर का, बहुत सारे तरीके के जो ऑयल हैं, थर्ट सॉरी ऑयल थर्टी तरीके के जो सॉल्ट हैं वो बनाना आपको सिखाएँगे। जब आप ये क्लास करेंगे आपको इसकी रिकॉर्डिंग मिलेगी और इसका आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। प्लस अगर आपको इसमें से किसी भी चीज़ की ज़रूरत है तो मैं आपको उसका अमेज़न का लिंक प्रोवाइड करा दूँगी। ठीक है, तो जो भी पे करना चाहते हैं मैं एक बार पेमेंट डिटेल दोबारा शेयर कर देती हूँ। और जहाँ से आपको ये लिंक मिला था क्लास ज्वाइन करने का, वहाँ पर भी ये डिटेल अवेलेबल है, पे कर सकते हैं। और आप और आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है क्लास के लिए। मैडम अगर आपको कुछ एंड अप में सम अप करना हो तो करते हैं, फिर अभी क्लास एंड करते हैं आज की।
जी जी जी। आ, आप लोगों ने आ, पूरी क्लास तक मेरे साथ रहे हैं, इसलिए आज मैं आपके साथ एक कलर थेरेपी का आपके साथ यूज बताऊँगी, जो आपके लिए मतलब जिनको हेडेक रहता है उनको काफी हेल्प होगी। मतलब फ्रीक्वेंट हेडेक हेडेक हो जाता है उनको मैं एक कलर पॉइंट बताऊँगी। अगर आप वहाँ पे कलर लगाएँगे आपका सिर दर्द जो है, अगर वो जस्ट स्टार्ट हुआ है, जैसे कहते हैं ना, अगर तो बहुत तेज ऑलरेडी हो रहा है तब उसका इम्पैक्ट जो है थोड़ा धीरे आएगा। लेकिन अगर मान लीजिए अगर आपको फील हो रहा है कि सिर दर्द शुरू हो रहा है मेरा, तो अगर आप उसी समय पे अगर इसे यूज करेंगे तो आपको ये अ, बहुत अच्छे रिजल्ट्स इसके आएँगे। ठीक है, मैं आपको दिखा बताती हूँ कि आपको करना क्या है। हमें चाहिए सिर्फ एक ग्रीन पेन। ठीक है, सब लोग नोट कर लीजिए। एक ग्रीन पेन लेंगे। जिनके घर में छोटे बच्चे हैं उनके घर में तो स्केच पेन होंगे ही, हमें स्केच पेन ही चाहिए। ठीक है, मार्कर नहीं, स्केच पेन चाहिए। और अपने हाथ के इस पॉइंट पे, हमारा ये जो अंगूठा है, अंगूठे के यहाँ पे अगर हम देखेंगे, यहाँ पे हमें एक बिंदी बनानी है। दिख रही है मैंने कहाँ पे बनाया? ये मेरा मतलब हाँ, इस साइड पे अगर मैं ऐसे सीधे से दिखाऊँगी तो ये मेरा ये है यहाँ इसके इस पॉइंट पे, और ये ठीक हमारा ये जो जॉइंट है यहाँ पे, ये दो जगह पे आप ग्रीन कलर से अगर डॉट बनाएँगे, क्लियर दिख रहा है सबको?
अगर कभी भी आपको लगे कि आपका सिर दर्द शुरू हो रहा है, इसको आप तभी बना लीजिए, बना के भूल जाइए। आपका सिर दर्द जो शुरू हुआ था ना, वो भी ऐसे ही भूल जाएगा कि मैं होने वाला था, आपको वही ठीक हो जाएगा। ठीक है। और आप में से जो लोग भी सॉल्ट क्लास ज्वाइन करेंगे उनका थैंक यू। और आप लोग जरूर, मैं ये बोलूंगी कि आपको सीख के आप अच्छा ही करेंगे अपने लिए भी और औरों के लिए भी। और जैसा मैंने बताया कि आप इसको as a source of income भी यूज कर सकते हैं। ठीक है मैम, वाइंड अप करें क्लास को।
जी मैम, राधे राधे। एक सेकंड, दो चार चैट में क्वेश्चन है, मैं एक बार देख लेता हूँ प्लीज।
जी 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 जी।
प्लीज विच हैंड मैडम, एक बार विच हैंड, कौन से हैंड में करना है ये?
ये हमारा लेफ्ट हैंड, सॉरी मैंने पहले नहीं बताया, हमारा लेफ्ट हैंड जो है, लेफ्ट हैंड के ये थंब के नीचे साइड में आप लगाएंगे इस पॉइंट पे, और उसके बाद जहां पे ये हमारी लाइन होती है ना, इस लाइन के बिल्कुल पास में एक ही सीध में, ठीक है, दो बड़ी बड़ी बिंदियां बनाएंगे हम ग्रीन स्केच पेन से। ठीक है।
Welcome Mamta ma'am. Madam यहाँ चैट में नहीं, वहां पे स्क्रीनशॉट भेजो, ठीक है ना, तभी मैं आपको ग्रुप में ऐड कर पाऊंगी। थैंक यू। जिन्होंने भी पेमेंट करी है उन सबके लिए भी thank you, welcome to the class. ठीक है, राधे राधे, जय श्री श्याम।
राधे राधे टू ऑल। जय श्री श्याम।
जय श्री श्याम।